आगे चलते हैं और अब हम बात करते हैं Landmark Cars के MDN Founder ठकर साब जो हमारे जुर रहे हैं बहुती यूनीक कंपनी है नीश जैसा की मिलिन बता रहे थे ठकर साब गुड मॉर्निंग बाबबा शुक्रिया आपने आपने Mercedes का हमारा इंटराक्शन देखा था पिछले हफते चैनल पर मैं आपसे सुन रहा हूँ कि आपने क्या बात करिये उन से येस अंडर प्रेनेटरेशन काफी है और हेडरूम यहां काफी है यह मुझे तो समझ में आ रहा है कि यह जर्नी अभी अभी शुरू हुई है यह तो बात हो गई और इस बार हमने आपके रिजल्ट भी देखे solid growth आपने दिखाई margin expansion 25% EBITDA growth मैंने देखा कि आपने अपने analyst control में जिक्र किया है कि जो आपके बात current portfolio है अपने cards का Mercedes and others other luxury cards आप उसमें एक नया नाम जोडने के लिए भी प्रयास कर रहे हैं कुछ बता सकते आप इसके बारे में इस वक्त? आपके बारे में आपके कॉमेंटरी के कुछ पार्ट में लगातार प्रे कर रहे हैं जो आप प्रिम्म प्रिम्म का फोकस ही रहेगा कि प्रिम्यम लग्शरी सेग्मेंट में ही काम करें और उसी में हम organic और inorganic opportunities देखेंगे इसमें काफी opportunities आएगी अभी तो यह शुरू आपने परिये सही बात करी ग्लोबल जो ओईज है All of them are now so focused on India अभी आप एक के बाद एक announcement देखेंगे अभी मैंने दो तीन दिन पहले पड़ा रेनो और निसान ने भी कुछ 600 मिलियन डॉलर का investment अनॉन्स किया है Mercedes के Ola Colonious जो global CEO थे वो भी January में इंडिया आए थे मैं भी उनसे मिला था और आप एक के बाद एक OE को देखेंगे तो they are all focused on India India में ही growth होना है India has become the third largest market in the world और यहां luxury penetration जो है is one percent यानि हम 40 लाग गाड़ी बेचते हैं उसमें से luxury car सिर्फ 38,000 that was the figure last year so यह मुझे नहीं लगता कि इससे कभी गाड़ी बिकेगी इंडिया में जो होना है वो इससे ज़्यादा ही होना है so सभी का focus इंडिया है और as the largest player for practically all the players that we partner with whether it is Mercedes-Benz, Jeep, Honda, Volkswagen, BYD तो हमें यह लगता है Honda तो यह लगता है कि यह बहुत ही उंदा समय है to be in business and कई सालों तक यह growth होती रहेगी सभी जी एक चीज में को आपसे समझनी है यह जो लोग गारी खरीदते हैं यह शौंक बड़ी चीज है या फिर उनके पैसे बढ़ रहे है क्योंकि आप एक ऐसे segment को deal करते है न वो बिल्कुल clear filter है सबसे बहतरी तरीके से बताता है तो शौंक बड़ी चीज है या फिर पैसे बढ़ रहे है कई चीजे साथ में हो गई है मैंने एक प्रोग्राम में बोला था कि एक कोईड में लोगों को एक योलो एक नए अमने acronym डाला था you only live once वो भी एक हो रहा है there is also safety अपने देश में कई रोड बन रहे हैं अभी आप देखेंगे कि मुंबई दिल्ली कोरिडॉर भी चालू हो जाएगा so लोग अभी तक कोई सोच भी नहीं सकता था कि मुंबई से दिल्ली कोई रोड से जाए बट अगर वो 12-14 घंटे में हो जाएगा तो कही लोग रोड से भी प्रिफर करेंगे जाना so road travel is gathering momentum, people want safer and more luxurious cars, more comfortable cars so जैसे road travel बढ़ेगा जैसे अमेरिका में है, चाइना में है, इंडिया में road travel इतना है नहीं तो अगर congestion घटेगा, हम मुंबई में बैठे हैं, मुंबई में अगर parking बढ़ जाए, coastal road बन जाए तो ये कई चीजे साथ में आ जाएगी, तो shock एक चीज है, बढ़ती income एक चीज है अगर आप देखें तो इंडिया में car penetration is 2-2.5% so 2.5% लोग ही car आज own करते हैं, अगर इंडिया 5 trillion economy है, world power है तो ये number तो बहुत ही कम है, रेली ये 4-5 गुना तो होना ही चाहिए मैं आपको बता दू एक feedback की काफी funds भी ये सारी बाते देखके आपके stock की तरफ बहुत positive views रख रहे हैं, मैं लानी पाया है, लेकिन पिछले ही हफते गौतम तरवेदी हमारे शोपे इसी शोपे बातशीत करते हुए नज़र आए थे और काफी positive feedback आपकी company के बारे में दे रहे थे, of course results के बाद महँआ शुक्रिया आप संजय आज हमसे बात करने के लिए